जी तो देखिए, मेरा नाम प्रमोद और आज हम बात करने वाले हैं IDBI bank मतलब एक बहुत बड़ा बैंक की बात कर रहे हैं। बैंक एक बहुत बड़ी चीज़ होती है, आप सब जानते हैं। किसी भी कंपनी में जो बैंक्स होते हैं वो एक मेन रोल निभाते हैं और अपनी कंपनी मतलब अपनी कंट्री इंडिया के अंदर भी एक मेन रोल है इन बैंकों का अंदर, चाहे वो छोटे बड़े बैंक हो, कैसे ही बैंक हो, लेकिन वो एक मेन रोल अपनाते हैं। तो उसी एक बैंक की न्यूज़ है IDBI bank की। तो उससे पहले अगर मैं आपको बता दूं या निवेदन मान लो आप किसी चीज़ का, तो आपसे ये कहना चाहूँगा अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो पहले जाके कृपया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फिर ही video देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे आप देख सकते हैं, government L I C S sell full stake in I D B I bank, open offer may be triggered. तो जो I D I B I bank है उसके जो एल आई सी ने स्टेक ले रखे थे उसके अंदर, वो फुल स्टेक्स बेचने वाली है एल आई सी। क्यों? क्योंकि उनको अभी शायद किसी काम के लिए होने चाहिए होंगे, लेकिन वो बेचने वाली है। Department of investment of public asset management has classified that the government of India, L I C of India, intend to sell their full stake with an open offer also possible as per SEBI guidelines that the quantum of stake will be decided before the request of proposal time. तो जो है department of investment public asset management, उनने क्लैरिफाई किया है कि एल आई सी ने इंस्टेड सेल करने के लिए क्या है और ओपन ऑफर रखा है, साथ ही में सेबी के गाइडलाइंस हैज़ पॉसिबल करते हुए। तो बात इतनी सी, अगर गिरेगा तो IDBI थोड़ा को झटका लगेगा, क्योंकि एक बहुत बड़ा प्रमोटर उसके सारे स्टेक बेच रहा है, तो बहुत ही बुरी बात है। In the extent of transaction there will be divestment of G O I and L I C shareholding in I D B I bank along with the transfer of management control. The open offer can be triggered for as per SEBI regulation in this regard. The department said Friday respond to queries to potential bidder. Potential potential bidder. तो इतनी थी आज की न्यूज़। अगर आपको पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना। Thank you for.